So good evening, good evening to all of you. अब आज का ये जो सेशन लिया है मैंने, मतलब मेन उद्देश्य यही था इस सेशन का कि काफ़ी दिनों से कोई एक ऐसा सेशन मैंने लिया भी नहीं था जिससे रिलेटेड कुछ स्ट्रैटेजी से बातें हो जाएं, या इतने समय में कुछ जो नए लर्नर्स जुड़े हैं तो उनको कहाँ से शुरू करना चाहिए चीज़ें। बिल्कुल, तो आवाज़ आ रही है मेरी, सुनाई दे रहा है ना सबको? बिल्कुल, चलिए, तो good evening, good evening to all of you. तो आज मैं थोड़ा स्ट्रैटेजी बताऊंगा आपको कि किस तरह से Geography को आप शुरू कर सकते हैं, कौन से सब्जेक्ट के साथ पढ़ सकते हैं, किसके पहले शुरू कर देना चाहिए एज अ न्यू लर्नर की, मतलब इस सब्जेक्ट को कब आपको उठाना चाहिए, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो और इस सब्जेक्ट का रोल क्या है आपकी इस पूरी प्रिपरेशन में। दूसरी बात, कुछ जो किताबें पढ़नी चाहिए, कौन सी ज़रूरी हैं, क्या अल्टरनेट है, नोट्स का क्या रोल है, तो उसको हम लोग जो है डिस्कस करने का प्रयास करेंगे यहाँ पर, ठीक है। बिल्कुल, बाकी जो प्रीलिम्स और मेंस से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो भी कुछ मैं आपको हाईलाइट कर दूंगा, स्पेशली मेंस के रिलेटेड, तो जिससे ये रहेगा कि आप न्यूज़पेपर जब पढ़ते हैं तो आपको चीज़ें पता हो जाएंगी, है ना। अब थोड़ा सा सुनिएगा ज़रा इस चीज़ को कि Geography की समस्याएं जो शुरू होती हैं वो कहाँ से होती हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि इसको पढ़ना क्यों है और इससे पढ़ने से क्या फ़ायदा हो जाएगा, या कोई नया लर्नर है तो इसको कब पढ़ लेना चाहिए। एक चीज़ ध्यान से सुनना, मतलब कल को कोई अपने से जब UPSC की तैयारी करने को भी कह रहा है या खुद भी कर रहे हैं, या जब आप स्टार्ट करते हो ना, तो एक चीज़ देखते हो यार, Current Affairs ना बहुत बड़ा रोल प्ले कर देता है, है ना, मतलब ज़रूरी है जो चीज़ चल रही है। बट एग्जाम्पल से समझते हैं कि कोई एक चीज़ जिसको आप, मतलब फॉर एग्जाम्पल कि आप जो हैं भोपाल के हैं, ठीक है, और ठीक है, और आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, और न्यूज़पेपर में जो है एक तो फॉर एग्जांपल बात कर लें हम लोग कि अल्जीरिया की कोई न्यूज़ आ गई, ठीक है, स्वीडन की कोई न्यूज़ आ गई, ठीक है, इंडिया में मान लो फॉर एग्जांपल चेन्नई की कोई न्यूज़ आ गई, और अचानक आप क्या देखते हो कि तीन चार के बाद में भोपाल की न्यूज़ आ गई। भाई साहब आप क्या देख रहे हैं कि कुछ चीज़ चेंज हो गई, मतलब ध्यान आपका ऑटोमेटिकली वहां पहुंच गया है। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ, मैं आपको कह रहा हूं, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये लर्नर बोल चुके हैं और ये अनुभव कर चुके हैं कि कोई नया लर्नर यदि है और Geography को या Geography का महत्व समझना चाह रहा है, बिलीव मी, थोड़ा बहुत नॉलेज कम से कम वर्ल्ड मैपिंग का ज़रूर लें आप। वर्ल्ड Geography बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट क्वेश्चन एक दो मिलेंगे, बट इनडायरेक्टली आपको डे टू डे हेल्प करने वाला है ये Current Affairs में, वर्ल्ड हिस्ट्री में, इंटरनेशनल रिलेशन में। जब आपको पता ही नहीं होगा इसराइल के पड़ोसी देश कौन से हैं, तो आप उस लेवल का वहां तक कभी रिलेशन ही समझ नहीं पाओगे। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये चीज़ जो है, हाँ क्लियर हो गई बात? तो बहुत बेसिक चीज़ है, वर्ल्ड मैपिंग का अपना खुद का जो है वो रोल रहेगा, इस बात को थोड़ा सा आपको फोकस कर लेना है। तो इसको कब पढ़ें, वर्ल्ड मैप की खास बात है, नहीं भी बेसिक्स होंगे जो आपके Geography के, कोई फिजिकल Geography इंडियन Geography नहीं भी आ रहा है, इसको आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। तो जो दिमाग में एक डिलेमा है ना वर्ल्ड मैप का, वो ज़्यादातर आप दिमाग रखना कि एटलीस्ट एक बेसिक लर्निंग के लिए आप इसको कभी भी शुरू कर सकते हैं। दूसरी बड़ी जो सबसे बड़ी गलती करते हैं हम लोग कि कहीं से भी शुरू करते हैं, आप कभी भी कुछ भी मत पढ़ो Geography में, शुरू ही करना है तो आपको starting with the physical geography, इस चीज़ को जो है आप सबसे पहले मान लीजिए, क्योंकि जब तक फिजिकल नहीं पढ़ोगे, जब तक आपको माउंटेन बनना नहीं आएगा, जब तक प्लेटू नहीं पता होगा, जब तक वॉल्केनो नहीं आएगा, जब तक अर्थक्वेक नहीं आएगा, जब तक कुछ भी चीज़ क्लाइमेट विंड सिस्टम आप आगे इंडिया का भी नहीं पढ़ सकते। तो कभी डिलेमा में आ जाओ कि इंडिया और फिजिकल में से पहले क्या पढ़ूं, तो सर फिजिकल Geography पहले पढ़ना है, भौतिक भूगोल को सर पहले पढ़ लीजिए। इस बात को थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसका जो स्टेप है पढ़ने का, पहला फिजिकल पढ़ लीजिए आप, इंडियन Geography को कवर कर लेना। इंडिया के बाद में जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं तो फिर इनके बीच में आपको जब लगता है आप मैप भी इसमें साथ में कवर कर सकते हैं। तीन चीज़ें तो आपको पढ़नी है। जब ये तीन प्रॉपर हो जाएं तब फिर आपका ध्यान इकोनॉमिक प्लस ह्यूमन Geography में जाना चाहिए। इकोनॉमिक ह्यूमन क्या होता है? इकोनॉमिक मतलब जिसमें इंडस्ट्रीज मिनरल के बारे में आप पढ़ते हो, ह्यूमन में कहीं ट्राइब्स वगैरह के बारे में आपने जानकारी ले ली। बेहतर है कि सब्जेक्ट को नहीं पढ़ना है आपको, जनरल स्टडी को पढ़ना है, मतलब थोड़े से पुराने पेपर भी बीच बीच में देख लिया करो, एक आइडिया लग जाता है कि एक्चुअल में सब्जेक्ट में कितनी गहराई तक पहुंचना है। नहीं तो एज अ सब्जेक्ट तो आप कभी नेवर एंडिंग सब्जेक्ट हैं, ये तो कभी एंड नहीं होने वाले। इस चीज़ को आप लोग थोड़ा सा ध्यान से समझ लेना, ठीक है। तो पहले तो मैंने आपको एक ओरिएंटेशन पैटर्न बता दिया कि एज अ न्यू लर्नर आपको क्या शुरू करना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप फिजिकल Geography के पास जा सकते हैं, फिर ही इंडियन Geography में जाएं। क्या करना है सर इनका? तो अब जो है दो सवाल हैं कि फिजिकल शुरू कहाँ से करें। अब जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा दिमाग में, बुक का बता दो। अब बुक का मैं पहले भी बता चुका हूँ, फिजिकल को पढ़ने से पहले इसकी जो आइडियल एनसीईआरटी मुझसे पूछोगे, फिजिकल जो अपने को एग्जाम में काम आने वाली, वो क्लास 11 की एनसीईआरटी है। प्लीज ध्यान से सुन लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रहा हूं। मैं क्या कह रहा हूं, फॉर द फिजिकल Geography जो मेनली आपको पढ़ना है वो पढ़ना है क्लास 11th की एनसीईआरटी। उसका नाम होगा फंडामेंटल ऑफ फिजिकल Geography, ठीक है, फंडामेंटल भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत। उसी कक्षा 11वीं में इंडियन Geography की एक एनसीईआरटी और होगी, इंडियन Geography, इंडियन Geography, उसको वहां से आपको कवर करना है। But as a new learner फिर बोल रहा हूं, पहली बार जब शुरू करोगे तो दिक्कतें होती हैं, डायरेक्ट 11 की एनसीईआरटी समझ में नहीं आती। सबसे बेस्ट तरीका है पहले क्लास सिक्स्थ की एनसीईआरटी पढ़ना।
अब कुछ दिन पहले मैंने एक सीरीज शुरू करी थी, जी हाँ, चार क्लासेस हो पाई थी, बीच में मुझे उसको अचानक बंद करना पड़ गया, लेकिन जितने भी छात्र बैठे हो बिलीव मी, ये बहुत जल्दी मैं इसको फिर से कंटिन्यू करूँगा, ठीक है। कुछ कारण है, इमरजेंसी आ गई थी, या समय का भी आप मान सकते हैं कि इतनी उपलब्धता थोड़ी सी इस समय कम मिल रही थी मुझे, तो बहुत ही जल्दी उसको मैं शुरू कर दूंगा। तो काफ़ी लर्नर परेशान भी हो रहे थे कि सर एनसीईआरटी का क्या करेंगे, कब शुरू करेंगे। आप उस एनसीईआरटी को मैं बिल्कुल कंटिन्यू करूंगा, वहाँ से मैं आपका ये छठवीं का बेस बनाकर उसके बाद फिर हम धीरे तक जो है इलेवेंथ पे पहुंचेंगे। मतलब जब भी आप पढ़ना हो तो as a new learner self study भी जो कर रहा है उसके लिए भी मैं आज मैं कह रहा हूँ कि भैया ये आप एनसीईआरटी जो पढ़ना है ना इलेवेंथ को डायरेक्ट मत उठाना, पहले सिक्स्थ की पढ़ लेना एनसीईआरटी, सिक्स्थ की एनसीईआरटी पहले पढ़ लेना। क्लियर हो गई बात? तो ये दो तीन चीजें हैं जो बहुत बेसिक हैं। एनसीईआरटी इंडिया की इलेवेंथ की काम आ जाएगी। अब इसमें क्या दस प्रकार के छात्र हैं, किसी को बहुत बेसिक आता है, किसी को नहीं आता है, किसी को बिल्कुल भी नहीं आता है, तो कुछ नहीं किया है, बहुत सिंपल काम किया है। देखना प्लीज, ध्यान से सुनना है। इसके दो तरीके और बता सकता हूं मैं। जैसे मान लो आपने एक टॉपिक उठाया इलेवेंथ की एनसीईआरटी में, दैट इज वॉल्केनो, तो आप टॉपिक वाइज भी पढ़ सकते हो। पुरानी जो है नाइन्थ की एनसीईआरटी में जाओगे उसमें यदि मान लो वॉल्केनो मिल रहा है और इधर कहीं सेवन्थ में मिल रहा है, तो एक ही दिन में आप पूरा वॉल्केनो तीनों एनसीईआरटी से भी पढ़ सकते हो, स्टार्टिंग विद द बेसिक्स, उसके बाद में थोड़ा और हाई लेवल पे, और फिर इलेवेंथ में पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। हम प्रॉब्लम हमारे साथ क्या है, आज सिक्स्थ की पढ़ ली, फिर सेवन्थ पढ़ ली, फिर एट्थ पढ़ ली, फिर नाइन्थ पढ़ ली, फिर टेंथ पढ़ ली, इनको पढ़ने में हो गए सर एक महीना लग गया। तो जो सेवन्थ में पढ़ा था सेवन्थ है ट्वेल्थ इलेवेंथ तक आने में फिर से बीस दिन लग गए, भूल गए, ये कनेक्ट ही नहीं कर पाए। तो ये टॉपिक वाली स्ट्रेटेजी भी आप अपना सकते हैं कि मान लो सपोज यू डिसाइडेड कि आज मुझे इंडिया के माउंटेन्स पढ़ने हैं पूरे, तो इलेवेंथ क्लास की एनसीईआरटी में गए, आपने देखा अच्छा हिमालय का डिवीजन है, पुरानी एनसीईआरटी एक बार चेक कर ली, ज्यादा टाइम नहीं लगता। आपने देखा कि यार हिमालय इस एनसीईआरटी में, इस एनसीईआरटी में, सबसे छोटे स्तर पर पहुंचे, वहीं से शुरू किया, पहले ये स्तर करो, फिर ये कर लो, फिर ये कर लो, एक दिन में एक साथ एंड। बार बार जो है उसी चीज को दोहराने से कोई सेंस नहीं है, ध्यान रखना। तो आप टॉपिक वाइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आपने देखा स्टार्ट किया कि यार ये प्लेट टेक्टोनिक टॉपिक है, तो अचानक इलेवेंथ में डायरेक्ट नहीं आया है ये, पेंजिया पेंथलासा नौवीं में मिल जाएगा पहले, तो उसी दिन आप पहले तो वो पूरी एनसीईआरटी लाइन से रख लो अपनी आंखों के सामने, टॉपिक निकाल लो पहले, और बिल्कुल सबसे कम स्तर पे पहुंच जाओ और कम स्तर से शुरू करो फिर बढ़ना। हम कर क्या रहे हैं, एज अ होल पूरा पढ़ लो सिक्स्थ, फिर सेवेंथ पूरा पढ़ लो, फिर एट्थ पूरा पढ़ लो। अब एट्थ जब पढ़ रहे हो सिक्स्थ भूलते जा रहे हो, इधर इलेवेंथ तक पहुंचे, नाइन्थ तक पूरा भूल गए, कैसे कनेक्ट होगा भैया?
सेल्फ स्टडी की कह रहा हूँ मैं, कोई शिक्षक पढ़ा रहा है, कनेक्ट करके दे रहा है, तो वो तो फिर कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, उसका उससे बेहतर तो कोई इलाज नहीं। तो ये चीज़ें थोड़ा सा याद रखना कि आप एक बार कोशिश कर लेना टॉपिक वाइज पढ़ने की इसमें, तो ये एनसीईआरटी पूरी समझ जाएंगे आप। आ गई बात समझ में यहाँ तक? कोई दिक्कत किसी को? तो एनसीईआरटी टॉपिक वाइज आप संभालो और ये आपको बेहतर रिजल्ट देगा। अब इसके बाद यहाँ तक होने के बाद प्लीज ध्यान से सुन लेना, ये होने के बाद अब अगला काम जो आपको करना है वो ये करना है, प्लीज ध्यान से सुनेंगे। बुक में परेशान होते हैं वैसे तो, जहां तक मैं कहता हूं आपको कि एनसीईआरटी यदि ढंग से पढ़ ली आपने प्रॉपर गाइडेंस में और ओल्ड पेपर्स वगैरह लगा लिए ना, और थोड़ा Current Affairs अपडेट हुआ, किसी किताब पे जाने की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी नहीं, बहुत सिलेक्टिव रीडिंग करना पड़ेगा, ये सच है Geography के लिए। आगे बढ़ते हैं, फिर भी बुक मान नहीं रहे हो, जैसे कि नहीं नहीं बुक बताओ, तो वो जो जीसी लियोंग आप जो बोलते हो ना, बेहतर बुक है, ठीक है। बट गलती से फिर वही गलती मत दोहराना कि इसको जो है आपने डायरेक्ट उठा लिया, नहीं। आपको लगता है तो जब वो वॉल्केनो चैप्टर पढ़ रहे थे आप, तो आपने सब एनसीईआरटी कवर कर ली ना, उस दिन आप इसको जीसी लियोंग से भी देखना चाहो तो देख लो। अगले स्टेप में माउंटेन पढ़ रहे थे मान लो, तो माउंटेन के बाद आप इस बुक में चले जाओ। कोई भी किताब पढ़ रहे हो तो उसको फिर आप एनसीईआरटी के साथ कनेक्ट कर लो। मतलब मेरा मतलब ये नहीं है कि आप तीन चार बार उसी चीज़ को जो है मतलब समय वेस्ट कर रहे हैं उसी में। तो ये थोड़ा सा पैटर्न जो है गलत मत करना, ये बिल्कुल सही पैटर्न बता रहा हूँ जो काम आएगा। मतलब मान के चलिए आज प्लेट टेक्टोनिक पढ़ा आपने, भाई नाइन्थ में पढ़ लिया, आपने देखा कि यार नाइन्थ में ही मिला है सबसे पहले ये, मान लो सेवन्थ में भी मिल गया तो सेवन्थ का पढ़ लिया, फिर नाइन्थ में आ गए, नाइन्थ का इलेवंथ में आ गए, इलेवंथ के बाद में सीधे जीसी लियोंग पे पहुंच गए। इसके बाद फिर कोई बुक की तरफ मत देखना, फिर देखना ही है ना तो क्वेश्चन ही देखना। तो ऐसे आप हर सब्जेक्ट के लिए वैसे कर सकते हैं, थोड़ी मेहनत सिर्फ ढूंढने की है, बट उस छोटे से टाइम में ढूंढने में यदि मुझे लंबे समय तक चीज़ें याद रह रही हैं और टमे, जो टाइम जो है मेरा वो बच रहा है, तो कितनी बेहतर चीज़ है मेरे लिए। ये हो गई बात। अब बोले सर ऑप्शनल भी मुझे तो तैयार करना है, ऑप्शनल का क्या करूं मैं? देखो पहली चीज़ ये है कि आप जीएस पहले अपना स्ट्रांग कर लो। फॉर what GS, आप Geography बढ़िया कर लो अपना। और मैं आज के टाइम को देख के बोल रहा हूँ, इन्वायरमेंट को स्ट्रांग कर लो आप, क्योंकि जब तक ये दोनों स्ट्रांग नहीं होंगे ना, आपको करंट इश्यूज कभी समझ में नहीं आएंगे और आपका ऑप्शनल ना है खाली चला जाएगा सर। क्योंकि ऑप्शनल में बहुत Current Affairs पढ़ना पड़ेगा, बहुत इन द सेंस कि कुछ चीज़ें तो ठीक है, फिजिकल Geography सविंद्रन सिंह किताब उठा लोगे आप, खुल्लर किताब उठा लोगे, ठीक है, अच्छी किताबें हैं वो, बट पहले ये दो का गेम समझ लेना, Geography और एनवायरनमेंट को पहले संभाल लेना जीएस लेवल पे, फिर आप वहाँ चले जाए। फिर तो जो नॉर्मल किताबें ह्यूमन Geography की माजिद हुसैन, उसके बाद में आप पर हुआ क्या है कि वो किताबें इधर आ गई हैं जीएस में। बोलते बोलते लोग बोले कि जीएस में भी पढ़ लो, कोई फायदा नहीं होगा, आप उसको ऑप्शनल तक ही रहने दो। Savinder Singh for the physical geography, Khullar आप इंडियन Geography के लिए पढ़ लो, ह्यूमन Geography के लिए माजिद हुसैन पढ़ सकते हैं, एक दीक्षित आती हैं जिनमें आप इकोनॉमिक Geography पढ़ सकते हो, तो तीन चार सब्जेक्ट आपके वहीं से मतलब टॉपिक कवर हो जाएंगे। बट जितना आप इन्वायरमेंट पढ़ लोगे तो थोड़ा Current Affairs सही आ जाएंगे। Geography एंड यू करके एक मैगजीन आती है, उसको थोड़ा सा डेली पढ़ो फॉर द ऑप्शनल्स, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत किसी को? तो आप लोग ये जो समस्या है ना सेल्फ स्टडी वाली, वो आप तोड़ सकते हो इन चीज़ों से, स्टेप बाय स्टेप लर्निंग से। कोई भी टॉपिक है ना उसको टॉपिक वाइज ऐसे डिवाइड कर लो। मैं कह रहा हूँ, अभी भी कह रहा हूँ, थोड़ा सा मेहनत लगेगा ढूंढने में, लेकिन वो एक दो दिन लगेगा। तीसरे दिन तो क्या है कि इतनी बार बुक पलट लोगे कि कोई भी टॉपिक पता होगा कि कहाँ पर था। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखें। दूसरी बात मैं पहले भी बता चुका हूँ, आज भी मैं वापस कह रहा हूँ, ये अब तक मैं प्रीलिम्स का ज्ञान दे रहा था। मेंस में आप पुराने दस साल के पेपर उठा लो Geography के, वाटर का मैनेजमेंट, सॉइल का मैनेजमेंट, एग्रीकल्चर का मैनेजमेंट, उसके बाद में फॉर एग्जांपल थोड़ा बहुत जो है उन्होंने आगे और ले गए तो रिवर लिंकिंग वगैरह पे पहुंच गए मान लो, मतलब आफ्टर ऑल वाटर पे ही पहुंच गए, वाटर मतलब फ्लड ड्रॉट पे आ गए। एक सेक्शन ये है वाटर, सॉइल, एग्रीकल्चर, रिवर, ये। दूसरा फिजिकल Geography का एक क्वेश्चन, मतलब चाहे वो प्लेट टेक्टोनिक से दे दे, चाहे क्लाइमेट से दे दे, चाहे ओशियन से दे दे, एक क्वेश्चन यहाँ से मेंस आपका कवर हो जाएगा। अननेसरी दस टॉपिक में भागने की जरूरत नहीं। अब इनको कहाँ से पढ़ें? पहले जीएस बेसिक प्रीलिम्स वाला, मतलब जो बेसिक लर्निंग है एनसीईआरटी वाली, पहले वो पढ़ लो, ताकि आप लोग बहुत बेहतर ढंग से, बहुत ही बेहतर ढंग से इनको अलग-अलग न्यूज़पेपर में, इकोनॉमिक सर्वे में, इनको जब आप पढ़ोगे तो ये ऑटोमेटिकली। दूसरी बात ये और कहाँ मिलेंगे सर? योजना जैसी जो मैगजीन आती है, इनके नाम से एक एक इशू मिल जाएगा आपको, वहां से उठाओ कंटेंट, वो एक डायरेक्ट आंसर है आपके लिए। और क्वेश्चन यही आते हैं कि इनका मैनेजमेंट करना है, इनसे रिलेटेड इश्यूज क्या हैं, इनसे रिलेटेड क्या समस्याएं हैं, वो चीज़ें आपको बतानी है बस। तो इस बात को थोड़ा सा अच्छे से ध्यान से समझना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा। ये दो कनेक्शन जो है अपने को याद रखना है। प्लेट टेक्टोनिक वगैरह ये जो फिजिकल वाला पार्ट है ना, ये एनसीईआरटी कवर कर लेगा आपका, इसके जवाब आपके एनसीईआरटी से निकल आएंगे। तो ध्यान रखें, किताबों के पीछे मत भागो, एनसीईआरटी भी किताब है, उसमें भी पेजेस होते हैं, है ना, ये भी ध्यान रखना।
बिल्कुल, योजना कुरुक्षेत्र मैगजीन पढ़नी चाहिए आपको, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ना चाहिए, तभी आप water management, soil management, agriculture, river, flood, drought, ठीक है, इन चीज़ों को जब आप देखोगे तो यही क्वेश्चन आना है आपके लिए फॉर द geography सेक्शन। इस बात को ध्यान रख लें आप। और आप जब आप पुराने पेपर ऑब्जर्व करोगे तो आप क्या देखोगे, as it is, as it is ये दो सेक्शन डिवाइड होंगे आपके। एक क्वेश्चन हर साल फिक्स है, आना है फिजिकल Geography का, आता ही है। एक बार कहीं प्लेट टेक्टोनिक से कहीं से आ जाएगा तो कहीं क्लाइमेट से आ जाएगा, नहीं तो ओशन से आ जाएगा, और नहीं तो फिर बाकी ये मैनेजमेंट वाली बातें चलती रहेंगी, क्योंकि ये वो पॉइंट आ गया ना जहाँ इन्वायरमेंट मिक्स करने का पूरा प्रयास होता है इनका। तो ये बेसिक चीज़ें हैं जिनको याद रखो, समझो, और एनसीईआरटी को जो पढ़ने का तरीका मैंने बताया है आपको, टॉपिक वाइज एक बार पढ़ के देखो सेल्फ स्टडी में भी। गिनती के मान लो आपने देखा कि यार फिजिकल Geography में लिथोस्फीयर में कितने टॉपिक हैं, देखो मैंने बताया, जैसे आपने कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी पढ़ ली, आपने सी फ्लोर पढ़ लिया, आपने जो है मान लो फॉर एग्जाम्पल इसके बाद प्लेट टेक्टोनिक पढ़ लिया, प्लेट टेक्टोनिक के बाद में मान लो रॉक्स पढ़ लिए, वॉल्केनो आ गया, अर्थक्वेक आ गया, लैंड फॉर्म्स आ गए। ये छः सात टॉपिक हैं जो फिजिकल में लिथोस्फीयर में लैंड मास से। तो ये हर टॉपिक आपको हर एनसीईआरटी में, हर एक एक दो दो वाली एनसीईआरटी के गैप में मिल जाएंगी चीज़। तो इन टॉपिक्स की पहले लिस्टिंग कर लो। फिर क्लाइमेट में आए, आपने देखा यार पहले स्ट्रक्चर आता है, स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर के बाद में मान लो फिर आगे आप जैसे ही गए तो स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर के बाद में आपने देखा कि प्रेशर और विंड्स की कहानी आ गई, आपने देखा कि ह्यूमिडिटी की कहानी आ गई, आपने कहा कि साइक्लोन की कहानी आ गई, जेट स्ट्रीम की आ गई। शुरू वहीं से बेसिक से करो, जीरो लेवल से उठाओ, टॉपिक वाइज आप देखोगे चीज़ें आपको वहीं कनेक्ट होती हुई मिल जाएगी। गलती हम बस ये कर रहे हैं, मैं जो बता रहा हूँ, मतलब आज का सेशन आप मान के चलिए इसी चीज़ के लिए मैंने लिया भी था। सिक्स्थ पढ़ते हैं, सेवन्थ पढ़ते हैं, एट्थ पढ़ते हैं, नाइन्थ पढ़ते हैं, टेंथ पढ़ रहे हैं, इलेवन ट्वेल्थ नीचे तक आए, पर जैसे जैसे एट्थ नाइन्थ में आए सिक्स्थ की भूल गए, नाइन्थ में आए तो इधर सेवन्थ की भूल गए, टेंथ में तो इधर एट्थ की भूल गए, इलेवंथ में आते आते ऊपर की सब भूल चुके हैं। ये सब नया लग रहा है जीवन में, दिक्कत हो जाएगी। ऐसे काम नहीं करना है, आप टॉपिक वाइज संभालिए। और ये चीज़ें आप एक बार किसके साथ करो, अपने हर सब्जेक्ट के साथ भी करो। अब जैसे मान लो हिस्ट्री में भी पहुंच गए ना, टॉपिक वाइज भी करोगे तो भी काम हो जाएगा। इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ लिया ना तो पूरी एनसीईआरटी छान लो, एनसीईआरटी पूरी Indus valley, Indus valley, Indus valley का, तो आपका कनेक्शन सब हो जाएगा हर जगह, जहां जहां इंडस वैली सब एक ही बार में हो जाएगा। ये उन लोगों के लिए कह रहा हूं जिनको जल्दबाजी नहीं है, शॉर्टकट जिनको अपनाने नहीं है, समझ रहे हो ना, जो शॉर्टकट समझते हैं, जो आसान तरीका सुनता है और जो ट्रिक समझते हैं। तरीके मेरे थोड़े कठिन मिलेंगे भैया, पर बेहतरीन काम आ जाएंगे, ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। ये उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है जो शॉर्टकट चाहते हैं जीवन में, जो थोड़ा सा मतलब दीवार से टिक कर बैठ के पढ़ना चाह रहे हैं, उनके लिए बिल्कुल भी नहीं है भैया। आ गई बात समझ में? बिल्कुल।
तो इन चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखना है क्योंकि सिलेबस में, और दूसरी बात, किसी सब्जेक्ट को आप इस नज़रिए से मत देखो कि इसके कितने क्वेश्चन आते हैं। मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, ये एग्ज़ाम ने कभी ऐसा किया ही नहीं है कि किसी एक सब्जेक्ट को पढ़ने को मजबूर किया, सब जगह काम आएगा। Geography नहीं पता होगी तो मैंने कहा ना आपका Current Affairs खाली हो जाएगा, आपका इन्वायरमेंट खाली हो जाएगा, मैं कह रहा हूँ। तो कभी भी कुछ भी जजमेंट खुद से ही नहीं लेना है, एक बार पूछ जरूर लेना है। जब व्यवस्था मिल रही है, जब आप एटलीस्ट कुछ पूछ सकते हो मुझसे यदि कमेंट में, तो वो चीज़ पूछ लें, ऐसे काम मत करना है।